हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको बोर्ड एग्जाम में पत्र कैसे लिखना है। जो देखो आपका पत्र लिखने का जो एक नया Topic आया है और ये फर्स्ट बार ही आया है, तो इसमें बहुत सारे मैंने देखे आपको गलत बताया जा रहा है कि ऐसे पत्र लिखना है, लेकिन आज के इस video में जो बताऊंगा वैसे ही लिखना है आपको पत्र और एक भी नंबर आपको नहीं कटेगा। ठीक है, आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा। मैं यहाँ पर बताऊंगा जो पत्र है, आपके मित्र के पिता सीमा पर शहीद हो गए, अपनी भावनाएं व्यक्त करते हुए पत्र लिखना है। तो इसी पर चलो हम पत्र लिखते हैं। video को पूरा एंड तक देखना, जैसे बताऊंगा वैसे ही लिखना है, सेम उसी तरीके से आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो देखो सबसे पहले तो आपको एड्रेस लिख देना है, मतलब कहाँ का आप लिखना चाह रहे हो। जैसे आप लिखना चाह रहे हो दिल्ली, ठीक है, तो ऐसे लिख दो कि यहाँ पर जैसे मान लो उत्तर प्रदेश या फिर दिल्ली, चाहे जो आप लिख रहे हो। जैसे चलो उत्तर प्रदेश का हम लिखते हैं, तो उत्तर प्रदेश में हम कौन सा जिला ले लेते हैं, चलो कोई से अभी यहाँ पर एक जिला लेते हैं, जैसे बनारस ले लें या फिर अयोध्या ले लें, या फिर चलो अयोध्या का ही लेते हैं, ठीक है। ऐसे लिख देना है अयोध्या, ठीक। और यहाँ पर नीचे उसके लिखना है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। और इसके बाद देखो क्या लिखना है, फिर इसके बाद आना है नीचे और यहां पर डालना है दिनांक कि किस दिन आप लिख रहे हो। तो ऐसे काली पेन लेना और काली पेन से डालना है दिनांक, तो ऐसे काली पेन उठाना और यहां से डालना है दिनांक, ठीक। इतना डालने के बाद जिस डेट को आप लिख रहे हो, मान लो कि ये डेट कोई रही होगी, तो डेट चलो हम यहाँ पर डाल देते हैं, जैसे 22 फरवरी को आप लिख रहे हो, तो ऐसे डालना है पर 22 फरवरी, ठीक, 2024, इस तरीके से आपने लिख दिया। अब इसके बाद देखो क्या लिखना है, यहां से आना है नीचे, लिखना है प्रिय मित्र, ऐसे प्रिय मित्र, सेम टू सेम ऐसे ही लिखना है। मैं आपको ज्यादातर पत्र बता चुका हूं, ये भी पत्र अच्छे से तैयार कर लेना बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। प्रिय मित्र, फिर ऐसे एक लगाना है कॉमा, और यहां से फिर लिखना है, इसके नीचे आना है कि आज प्रातः ही, ऐसे लिखना है आज प्रातः ही, सेम टू सेम ऐसे ही लिखना है आपको पत्र। मैं पूरा लिखकर बता रहा हूं पत्र, अच्छे से देखते चलो और इस video को लाइक जरूर से कर देना। आज प्रातः समाचार पत्र के समाचार पत्र के मुख्य, आज प्रातः समाचार पत्र के मुख्य पृष्ठ पर तुम्हारे पृष्ठ पर तुम्हारी, अब चलो इसको थोड़ा सा करते हैं। और देखो पूरा इसी तरीके से लिखना है नीली पेन से, तुम्हारे पिता की पिता की आतंकवादियों के साथ, आतंकवादियों के साथ, पिता की आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में शहीद होने की खबर पड़ी। मुठभेड़ मुठभेड़ में शहीद होने की खबर पड़ी। अब देखो इसके बाद क्या लिखना है, अच्छा इसको हम लिख देते हैं, में ऐसे लिखना है, में शहीद होने की। और एक चीज आपको बताऊं, देखो यहाँ जो मुठभेड़ है यहाँ पर थोड़ा सा ये गलत हो गया कि यहाँ पर दूसरा वाला रहना चाहिए था, लेकिन ये लिख दिया। अब इसमें मुझे इसको काटना नहीं है, ऐसे छोड़ दो, नहीं अगर काटोगे तब एग्जामिनर की नजर वहां पर पड़ेगी और आपको नंबरों काटेगा। होने की खबर पढ़ी, फिर लिखना है खबर पढ़ते ही, ऐसे देखो इतना चीजें लिख सकते हो, नहीं तो फिर ऐसे लिखना है कि यहां से, यहां से लिखना है मित्र मैं जानता हूं, क्या लिखना है, मित्र मैं जानता हूं कि तुम्हारे कि तुम्हारे परि तुम्हारे व परिवार के लिए, व परिवार के लिए, मित्र मैं जानता हूं तुम्हारे व परिवार के लिए यह बहुत कठिन समय है। फिर लिखना है यह बहुत कठिन समय है, ठीक, यह बहुत कठिन समय है। फिर उसके बाद लिखना है यहां पर आगे लिख दो अपने पिता को खोना, अपने पिता को खोना, फिर लिखना है अपने पिता को खोना, और उसके बाद क्या लिखना है, अमूल्य,
नहीं नहीं वो आ गई।
मैंने आपको देखा था ना चलते हुए।
अमूल्य क्षति, ठीक, अपने पिता को खोना वह अमूल्य क्षति है।
वो नहीं आंटी वो आज आप
क्षति, क्षति मतलब क्या होता है, नुकसान, ठीक है। अब इसके बाद लिखना है जिसे कोई भी पूरा नहीं कर सकता है, जिसे
बनवा लेंगे।
कोई भी पूरा नहीं कर सकता है, जिसे क्या है, कोई भी पूरा नहीं कर सकता है। अब इसके बाद देखो, अब ऐसे इस तरीके से करोगे नंबर आपको अच्छे मिलेंगे। अब ये सोचो कि इसको कहीं इसी में दूसरी पेन से लिख दे रहे, कहीं कोई लोग लाल लाल पेन का, तो वो सब पेन नहीं यूज करना है, इस्तेमाल नहीं करना। अब देखो आगे क्या करना है, आगे ऐसे करना है, इसको थोड़ा ऊपर उठाते हैं और देखो यहाँ से फिर लिखना है जिसे कोई पूरा नहीं कर सकता है। फिर इसके बाद आगे लिखना है, तो देखते हैं कि हाँ इसके बाद लिख दो, और देखो और चीज इसमें लिख सकते हैं, जैसे कि फिर लिखो तुम्हें अपने परिवार, तुम्हें अपने परिवार, फिर यहां से परिवार को इस, मतलब उसको सांत्वना देनी है, इस दुख, तुम्हें अपने परिवार को इस दुख को सहन करने के लिए, इस दुख को सहन करने के लिए दृढ़ता देनी होगी। क्या करनी होगी, दृढ़ता देनी होगी। तुम्हें तो अपने पिता पर गर्व होना चाहिए, फिर ऐसे लिखना है, तुम्हें तो अपने पिता पर गर्व होना चाहिए, तुम्हें तो अपने पिता पर गर्व होना चाहिए, आंसू बहाकर या दुखी होकर उसे कम ना करो। फिर लिखो आंसू बहाकर, फिर ऐसे लिखो, ये बीच में ये आ गया पेज, इसको मैं इधर करता हूँ साइड में। फिर देखो यहाँ से क्या लिखना है, जैसे जैसे यहाँ पर मैं बता रहा हूँ सेम टू सेम ऐसे ही लिखना है, इसको आप याद कर लेना, हो सके तो आप इसको याद कर लेना। फिर लिखना है आंसू बहाकर या फिर रोकर, आंसू बहाकर या फिर दुखी होकर, या दुखी होकर, आंसू बहाकर या दुखी होकर उसे कम नहीं करना चाहिए, या फिर उसे कम ना करो, उसे कम ना करो। फिर आगे लिखना है कि मैं फिर एक बार तुमसे, ऐसे लिखना है, मैं फिर एक बार तुमसे, मैं फिर एक बार तुमसे। अब इसके बाद आगे लिखना है अपने परिवार को इस दुख के समय, अपने परिवार को इस दुख के समय, अपने परिवार को इस दुख के समय में दृढ़ता, दुख के समय में दृढ़ता व साहस देने की अपेक्षा रखता हूं, व साहस देने की अपेक्षा रखता हूं। ठीक, अब इसके बाद फिर लिखना है आगे, व हाथ जोड़कर। फिर देखो यह पेज हमारा पूरा हुआ। पेज पूरा होने के बाद क्या है, नेक्स्ट पेज पलटना है और इसमें भी काली पेन से पहले तो अंडरलाइन करना है। देखो अंडरलाइन करना जरूरी होता है, ऐसे यहाँ पर हम अंडरलाइन कर दिए। चलो एक भी कर सकते हो और चाहो तो इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा के यहाँ पर जल्दी से खींच लो और ये दो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हमने यहाँ पर दो भी अंडरलाइन कर दिया। अब इतना करने के बाद हमने क्या लिखा था, जोड़ कर तक लिखा था, हाथ जोड़कर फिर लिखो पिताजी को अपने भाव अपनी भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। फिर ऐसे लिखो पिताजी को, पिताजी को अपनी भावपूर्ण श्रद्धांजलि श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं, अर्पित करता हूं। ठीक, इस तरीके से लिखना है। फिर उसके बाद लिखना है तुम्हारा अभिन्न। काली पेन लेना है, काली पेन से ऐसे इधर लिखना है तुम्हारा अभिन्न, ठीक। और यहाँ पर जो भी आपका नाम हो या फिर तुम्हारा अभिन्न मित्र ऐसे लिख दो कि चलो इसे लिख दे तुम्हारा अभिन्न मित्र, या फिर यहाँ पर लिख दो मित्र। देखो इस प्रकार से लिखना है आपको। और अगर ऐसे लिखोगे पत्र तो जो पूरा चार नंबर का आता है, पूरा का पूरा चार नंबर आपको मिलेगा, एक भी नंबर नहीं कटेगा। लेकिन इसमें बहुत सारे लोग गलती कर देते हैं, जो कि आपको उन सब गलतियों को नहीं करना, इसी तरीके से लिखना है। बाकी 2024 में अगर आप पेपर दे रहे हो तो आप लोगों के लिए बता दूं कि UP Board का सबसे बेस्ट कोर्स जो कि सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपए में आपको बताया हूं। इसमें क्या है, आप अगर चार से पांच घंटे पहले भी यह वीडियो देख रहे हो एग्जाम की, तो इसमें सिर्फ इतनी ही चीजें हैं जो कि आप चार से पांच घंटे में कंप्लीट कर सकते हो और सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपए में है। तो इसको कैसे ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में कोर्स की लिंक है हिंदी के कोर्स की, उस पर क्लिक करना और उनचास रुपए का कोर्स है, जल्दी से आप लोग बाई कर लीजिए। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। class 10th की पूरी तैयारी चैनल पर कराई जा रही है।